हरिओम ओम गणेश। कर्मकांड बाय आनंद पाठक में पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसे मैंने अभी कुछ समय पहले ही एक वीडियो बनाया था कि प्रतिपदा तिथि चैत्र माह की प्रथम नवरात्रि में भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग है। भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग जो बहुत श्रेष्ठ है और उसमें भी गुड़ी पाड़वा के दिन है, अर्थात तो प्रथम दिन नवरात्रि के प्रथम दिन पहले ही दिन ये योग आता है। और ये योग ऐसा है कि इसमें जो जो कोई भी कार्य किए जाते हैं वह सब सिद्ध हो ही जाते हैं। आप चाहे आप ना चाहे, आप सकाम भाव से करें, आप निष्काम भाव से करें, ये कर्म सिद्ध हो ही जाते हैं। जैसे लिखा है कि हस्त हसुर्ये मृगः सोमे वारे भौमे तथाश्विनी, वारे भौमे तथाश्विनी, भौम अश्विनी, ध्यान से सुनिएगा। बुधे मैत्रम गुरौ पुष्ये रेवती भृगुनंदने रोहिणी सूर्यपुत्रे च सर्वसिद्धि प्रदायकः असावमृत सिद्धिश योगः प्रोक्तः पुरातनैः। अर्थात रविवार युक्त हस्त नक्षत्र, सोमवार युक्त मृगशीर्ष नक्षत्र, मंगलवार युक्त अश्विनी, जो भौम अश्विनी अभी योग होने वाला है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, भौम अश्विनी नक्षत्र। और आगे वैसे ही जो सारे वार है, जैसे बुधवार युक्त अनुराधा नक्षत्र, गुरुवार युक्त पुष्य नक्षत्र, शुक्रवार युक्त रेवती नक्षत्र और शनिवार युक्त रोहिणी नक्षत्र। जब इस वार में यह नक्षत्र होते हैं तब बनता है अमृत सिद्धि योग। लेकिन जब भौम अश्विनी के साथ यह योग आ रहा है तो बहुत बड़ा, लेकिन विशेष जो महात्म्य इसका ये होगा कि ये नवरात्रि के प्रथम दिन है, चैत्र माह की इस नवरात्रि में है, और वो है 9 अप्रैल को, अर्थात 9 अप्रैल मंगलवार के दिन है। सोचिए कितना बड़ा इसका योग है और महान इसका फल होगा। और लिखा है कि असावमृत सिद्धिश भोगः प्रोक्तः पुरातन ही, इस दिन इस योग में किया गया जो सारा कार्य होता है वह सब सिद्धि प्रदान करने वाला होता है। तो अवश्य मैं कुछ कुछ चीजें आज आपको इस विषय वीडियो में बनाऊंगा। जैसे मुझे कुछ लोगों ने कमेंट बॉक्स में भी पूछा है और कुछ लोगों ने मुझे मैसेज भी किया है कि ये योग बन रहा है तो गुरुजी क्या उस दिन हम 3 धातु की जो अंगूठी होती है, जो ज्यादातर मैंने गुरु पुष्य नक्षत्र के विषय में बोला था, क्या हम इस अमृत सिद्धि योग में भी कर सकते हैं? तो ऐसे कुछ कुछ प्रयोग है, ऐसे कुछ कुछ सामान्य से उपचार और प्रयोग है जो आज विषय वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा।
तो हाँ, यह जो भौम अमृत अश्व, यह जो भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग है वह सुबह सूर्य उदय से लेकर रात्रि काल तक करीब करीब ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहने वाला है, करीब करीब रात्रि काल तक है। तो आप पूरा दिन आपको मिलेगा। तो हाँ, आप चाहे तो 3 धातु की अंगूठी बनाकर पहन सकते हैं और उसमें और कुछ करने की आवश्यकता नहीं होगी। और उसकी जो मात्रा है उस विषय में मैं अधिक नहीं बोलूंगा। आप चाहे तो 1 ग्राम सुवर्ण ले सकते हैं, 2 ग्राम चांदी ले सकते हैं और 4 ग्राम तांबा ले सकते हैं, आपकी जितनी स्थिति हो आर्थिक रूप से वैसे। लेकिन मूल जो बात है वो 3 धातुओं का मिश्रण करना। तो उसी दिन आप बनवाने की शुरुआत कीजिए और उसी दिन, क्योंकि नवरात्रि का दिन है, रात्रि काल तक यह भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग है, तो वह जब अंगूठी बन जाए, उस अंगूठी को बन जाने के बाद गौ गंगा जल से उसको धो लीजिए। और फिर अगर संभव है तो जैसे नवरात्रि का ही दिन है, पहला दिन है, माता रानी के सामने रखिए या श्री यंत्र के सामने रखिए, और संभव हो तो ललिता सहस्त्र का पाठ कीजिए और फिर वह अंगूठी पहन लीजिए, वो काफी शुभदायी होगी। आप चाहे तो पहली उंगली में भी पहन सकते हो जो गुरु की है तर्जनी, और आप चाहे तो यह अनामिका उंगली में भी पहन सकते हो जो है सूर्य भगवान की उंगली। तो ये एक चीज है। दूसरा, सुबह उठकर जो घर की देहली है उस देहली को पूर्ण तरीके से अच्छे तरीके से साफ कीजिए। देहली की दोनों साइड स्वस्तिक बनाइए और उस स्वस्तिक के ऊपर पुष्प और अक्षत अर्पण कर लीजिए। ये एक दूसरा प्रयोग है। और दूसरा, यह जो देहली के ऊपर स्वस्तिक बनाया, पुष्प अक्षत अर्पण किए, तो दोनों साइड जो नमक आता है, जो पूरा शर्करा की तरह मिश्री की तरह जो खड़ा नमक आता है, वह दोनों साइड आप रख सकते हो, चाहे वो एक टुकड़ा रखिए, दो टुकड़ा रखिए, जैसा भी हो, ताकि नकारात्मक ऊर्जा से आपकी रक्षा हो, आपके घर की रक्षा हो। और अमृत सिद्धि योग में ये बहुत ही सिद्धि प्रदायक है। दूसरा, आप सुबह सुबह वैसे हर कोई घर में नित्य पूजा पाठ करते समय दीपदान आदि करते हैं, दिया भी प्रज्वलित करते हैं, लेकिन यह माता रानी का दिया, नवरात्रि के विषय में दिया कि दीपदान वगैरह हम करने ही वाले हैं और करते ही हैं, लेकिन एक अधिक दीप प्रज्वलित कीजिए जहां पर घर में पानी का स्थान होता है, जो पितरों के लिए बहुत उत्तम माना गया है। तो जो पानी का स्थान है, आज के समय में अगर हम बात करें तो सिंक हो जाता है। पहले के ज़माने में ये था कि जहाँ पर मिट्टी के घड़े रखे जाते थे जिसमें से हम पानी पीते थे, उसके आसपास कोई दिया प्रज्वलित किया जाता था, चाहे वो तेल का करे चाहे वो घी का करे। ऐसे ही इस बार आप एक अधिक और दिया प्रज्वलित करें, एक दिया और लगाए, चाहे वो घी का करे चाहे वो तेल का करे, लेकिन जहां पानी का स्थान है वहीं पर कहीं उसके आसपास वो दिया प्रज्वलित करें और अपने पितरों को प्रार्थना कीजिए कि आपकी सदगति हो, आपकी मुक्ति हो। अगर पूरे वंश में, पूरे परिवार में किसी की अपमृत्यु हुई हो तो वो दूर हो और आपको स्वर्गलोक की प्राप्ति हो, मोक्ष प्रदान हो, ऐसी हमारी तरफ से कामना। और भगवान को भी प्रार्थना करनी चाहिए ताकि पितर भी खुश हो गए और पितृदोष में भी कहीं ना कहीं शांति प्राप्त होगी। उसके अलावा उस दिन अगर आप नौ के नौ दिन उपवास करते हो तो वो एक अलग ही नियम या एक अलग ही पूरा अनुष्ठान हो जाता है। लेकिन अगर आप नौ दिन तक ना करके पहला दिन भी अगर आप यह उपवास करते हो, इस प्रतिपदा तिथि, भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग, उस दिन बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे दिन या योग है, तो वो एक दिन केवल नमक का, मीठे का, दूध, दही आदि जो है, जी रिसेंटली मैंने एक अभी व्रत के विषय में वीडियो बनाया था, उसमें भी आप देख सकते हो, वो जो चार पांच चीज़ें हैं उसका त्याग करे, अर्थात उसका सेवन ना करे। उसमें बहुत लोगों ने मुझे ये भी प्रश्न पूछा है कि गुरुजी जो फल होते हैं मीठे वो खा सकते हैं, तो फल वो कुदरती है, वो खा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसके अलावा अतिरिक्त जो मीठा होता है या फिर नमक होता है या फिर दूध है या दही आदि है और घी आदि है, वो उस दिन नहीं खाना है, उसका त्याग कीजिएगा। उसके अलावा सारी चीज़ें खा सकते हैं। अगर आप एक दिन का यह व्रत करते हो तो, अगर नौ दिन अनुष्ठान करते हो नवरात्रि के, तो फिर ये नियम आपको लागू नहीं होगा। वो नौ दिनों का जो नियम होता है नवरात्रि का, वही लेकर आपको चलना है। उसके अलावा उस दिन अर्थात इस भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग में गणेश जी की उपासना जो होती है वो काफी फलदायी होगी। उसी प्रकार से हनुमान चालीसा के जो पाठ है वो काफी फलदायी होंगे। उसी प्रकार से अगर कर्ज से आप पीड़ित हो, कर्ज से बहुत ही आप पीड़ित हो, तो उस दिन गणेश ऋण मुक्ति स्तोत्र या गणेश ऋण मुक्ति मंत्र जो है उसका अनुष्ठान एटलीस्ट एक दिन तो एक दिन कीजिए। जैसे बारह पाठ कर लिए और उसी से जुड़ा हुआ जो मंत्र है ओम गणेश ऋणम छिंदी वरेण्यम होम नमः फट, इसकी बारह माला आदि कर ली। आप चाहे तो प्रतिदिन कीजिए, आप चाहे तो नौ दिनों में भी अनुष्ठान कीजिए, लेकिन यह मंगल मंगलवार युक्त जो अमृत सिद्धि योग है, भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग, उसमें ये अधिक फलदायी होगा और कहीं ना कहीं कर्ज मुक्ति के द्वार भी खुलने लगेंगे। दूसरा, उस दिन घर के सारे जो सदस्य है, घर के सभी सदस्यों के ऊपर से श्रीफल ले लीजिए, अर्थात नारियल ले लीजिए, और एक ही नारियल लीजिए और घर के सभी सदस्यों के ऊपर से माथे से लेकर अर्थात सिर से लेकर पैरों तक उसको क्लॉकवाइज पांच बार घुमाइए और उस नारियल को रात्रि के अर्थात शाम के सूर्यास्त हो उससे पहले बहते हुए पानी में आप विसर्जित कर दीजिए। अगर बहता हुआ पानी ना हो, बड़ा तालाब हो तो आप उसमें भी वह डाल सकते हो। अगर वो भी ना हो तो घर के आंगन या घर के आसपास की जगह को छोड़ के किसी पवित्र जगह पर या शिवालय में वह श्रीफल आप रख सकते हो, ताकि कोई ऐसी चीजें होगी तो आपके और आपके परिवार के ऊपर से सब निकल जाएगा और आपके आपके परिवार की रक्षा होगी। अब ये हो गए कुछ कुछ ऐसे टोटके सरल सहज। उसके अलावा जैसे उस दिन घर में अगर आप पोछा लगाते हो तो घर में पोछे के जो पानी है, घर में पानी में नमक डाल के फिर घर में पोछा लगाइए, वो एक सकारात्मक ऊर्जा को पैदा करेगा और अमृत सिद्धि योग में, भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग में वो काफी अच्छा रहेगा और चैत्र माह भी है, नवरात्रि भी है, तो फलदायक होगा। उसके अलावा फिर जब शाम का संध्या काल का समय है तो संध्या काल के समय में अवश्य ही संध्या काल के समय में अवश्य ही घर के बाहर देहली के ऊपर या देहली के बाहर या घर के आंगन में या घर के टेरेस पर कम से कम एक दीपदान, कम से कम एक दिया अपने पितरों के नाम का लगाइएगा और वो सवा ग्यारह या साढ़े ग्यारह बजे से पहले करना है, या मैं कहूँगा कि संध्या काल करीब करीब सात से आठ के बीच करेंगे तो भी चलेगा। तो ये अवश्य कीजिएगा। यह जो दीपदान है वह सर्व सिद्धियां देने वाला होगा, पितरों को मोक्ष प्रदान करने वाला होगा। जो पानी के स्थान पर दिया बताया है वो तो आप सुबह शाम दोपहर कभी भी कीजिए, उसका कोई वो दिक्कत नहीं है टाइम का। लेकिन जो शाम का समय होता है उस समय अगर आपने अतिरिक्त एक दिया चाहे देहली ऊपर कीजिए, आप चाहे तो दो दीपदान दो साइड देहली के कर सकते हो, टेरेस में कर सकते हो, आंगन में कर सकते हो। वो चाहे घी का दिया कीजिए, चाहे तेल का दिया कीजिए, चाहे खड़ी बात का कीजिए, चाहे लेटी बात का कीजिए, चाहे मिट्टी का दिया लीजिए, चाहे कोई भी दिया लीजिए, मूल विषय है दीपदान करना। फिर वो मिट्टी का दिया आदि जो भी लिया है आप वो वॉश करके पुनः रीयूज कर सकते हो। तो इस प्रकार से भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग में आप अंगूठी बना सकते हो, जैसे मैंने कहा। उसी प्रकार से आप चाहे तो घर में भगवान के लिए कोई ऐसी सामग्री ला सकते हो, पूजन सामग्री हो गई, या आप चाहे तो जैसे चांदी का दिया हो गया, तांबे का दिया हो गया, या फिर भगवान के लिए पूजा के बर्तन आदि ले सकते हो, यंत्र आदि ले सकते हो। तो ऐसी पवित्र चीजें हैं वो भी इस योग में आप ले सकते हो। उसके अलावा अगर हम बात करें माताएं और बहनें की, अधिकतर आप देखें तो नवरात्रि में जैसे अष्टमी और नवमी को ही हम कुमारी पूजन करते हैं, अर्थात छोटी कन्याओं को माता के स्वरूप में बुलाकर पूजा और उनको अन्न मतलब उनको भोजन आदि खिलाते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि पहले दिन भी ये अवश्य कीजिएगा, क्योंकि इस दिन किया गया कुमारी का पूजन होगा वह एक कन्या के बराबर सौ कन्या होगी। अर्थात पहले नवरात्रि के प्रथम दिन अगर आप छोटी सी कन्या को बुला के, वो चाहे दो से दस साल के बीच की आयु की कन्या है, उनको बुला के उनको माता रानी के स्वरूप में, दुर्गा के स्वरूप में उनको टीका लगाइए, उनके पैरों को धोइए और फिर उन्हें उपहार दीजिए। चाहे आपको जो भी अपनी स्थिति के अनुसार उपहार देना है तो वो दीजिए। और उस दिन अगर आप कन्याकुमारी का पूजन करते हो तो एक कन्या के पूजन के बराबर सौ कन्या पूजा का फल प्राप्त होगा, क्योंकि भौम अश्विनी अमृत सिद्धि योग है। उस दिन जो भी कार्य आप करोगे, जैसे हम माता रानी का वो कलश स्थापना, घट स्थापना, जवारा स्थापना, ये सारी चीजें पूजा पाठ करेंगे, उसमें भी सेम यही नियम लागू होंगे। आप एक कुंजिका के पाठ करोगे आपको सौ कुंजिका के पाठ का फल मिलेगा। आप एक दुर्गा सप्तशती का पाठ करोगे आपको सौ पाठ के बराबर फल मिलेगा। आप एक राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करोगे आपको सौ पाठ के बराबर फल मिलेगा। कहने का तात्पर्य है उस दिन किया हुआ सत्कर्म सिद्धि प्रदायक होता है। तो ये था आपके ही द्वारा किया गया प्रश्न और उसका समाधान और उसके अतिरिक्त जो भी विशेष शास्त्रोक्त कुछ कुछ उपयोग प्रयोग और जो भी शास्त्रों में लिखा हुआ है वही मैंने वर्णित किया। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ।
ओम गणेश, हर हर महादेव और सभी को जय माता दी और नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं।